Key to success बस एक प्रयास और। नमस्कार, मैं anil sharma। जीवन में बहुत बार ऐसी परिस्थितियाँ आती हैं कि जब हम किसी लक्ष्य की प्राप्ति में लगे होते हैं और लगातार प्रयास करने के बाद भी सफलता प्राप्त नहीं होती, तब हम उस कार्य में आगे प्रयास करना बंद कर देते हैं। लेकिन हम ये नहीं सोच पाते कि थोड़ा और प्रयास करते तो हो सकता था कि लक्ष्य की प्राप्ति हो जाती। अपने जीवन के प्रारंभिक दिनों में जब मैं कैरियर बनाने के लिए जूझ रहा था, लेकिन सफलता हासिल नहीं हो रही थी और निराशा का भाव मेरे अंदर हावी होने लगा था। और एक वक्त तो ऐसा भी आया कि जब मैं अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए किए गए प्रयासों को विराम देने की सोच बनाने लगा। लेकिन कहते हैं ना कि जब आपके जीवन में परिवर्तन आना होता है तो छोटी-छोटी बातें भी बहुत बड़ा रोल प्ले कर जाती हैं। ऐसा ही मेरे साथ हुआ। उन्हीं दिनों एक सफर के दौरान सफर काटने के लिए मैंने एक किताब खरीदी। पहले तो मुझे लगा कि ये बच्चों के लिए लिखी छोटी-छोटी कहानियों की किताब है, लेकिन उस समय कोई और किताब उपलब्ध नहीं थी तो मैं उन कहानियों को पढ़ने लगा। उन कहानियों में से एक कहानी ने उस वक्त मेरे जीवन में बदलाव लाने का काम किया। कहानी कुछ इस प्रकार की थी कि एक बार एक राजा से एक विदेशी मिलने आया और उपहार स्वरूप अपने देश का एक खूबसूरत पत्थर राजा को भेंट किया। राजा को पत्थर बहुत पसंद आया और राजा ने उस पत्थर से भगवान की मूर्ति बनवाकर अपने शहर के मंदिर में स्थापित करने की सोची और इस काम की जिम्मेदारी महामंत्री को सौंप दी। महामंत्री ने राज्य के प्रसिद्ध मूर्तिकार को वो पत्थर भगवान की मूर्ति बनाने को दे दिया। मूर्तिकार ने जब पत्थर पर मूर्ति बनाने के लिए हथौड़ा चलाना शुरू किया तो वो पत्थर टूट ही नहीं रहा था। मूर्तिकार ने बहुत प्रयास किया, पचासों बार हथौड़ा चलाने के बावजूद भी पत्थर टूटने का नाम नहीं ले रहा था। मूर्तिकार को लगा कि ये पत्थर जब इतनी बार हथौड़ा चलाने के बाद भी टूट नहीं रहा है तो इस पत्थर से मूर्ति बनाना असंभव है। और मूर्तिकार ने निराश होकर वो पत्थर महामंत्री को सारी बात बताते हुए वापस कर दिया। अब महामंत्री ने सोचा कि राजा का हुक्म है कि इस पत्थर से भगवान की मूर्ति बननी है, तो उसने एक प्रयास और करने की सोची और दूसरे मूर्तिकार को वो पत्थर मूर्ति बनाने के लिए दे दिया।
दूसरे मूर्तिकार ने पत्थर देखा तो उसे लगा कि किसी ने इस पत्थर पर हथौड़े चलाए हैं, क्योंकि एक ही जगह हथौड़े चलाने की चोट से निशान बन गया था। उसने हथौड़ा लिया और उसी निशान पर हथौड़ा चलाया। तो पहली चोट में ही पत्थर टूट गया और फिर उस मूर्तिकार ने उस पत्थर से भगवान की मूर्ति बना डाली। अगर पहले वाला मूर्तिकार उस पत्थर पर हथौड़े की एक चोट और मारता तो वो पत्थर उसके हथौड़े से भी टूट जाता। बस एक बार और प्रयास करने की ज़रूरत थी। साथियों, ये कहानी भले ही छोटी सी बात कह रही हो, लेकिन उस बात में जीवन को बदल देने की ताकत समाई हुई है। हमने अक्सर देखा है कि जितने भी आविष्कार हुए हैं, वो सहजता से नहीं हुए। निरंतर प्रयासों के बाद, यानी हर प्रयास के असफल होने के बाद भी आविष्कारक यही सोचता होगा कि बस एक प्रयास और और सफलता कदम चूमने को तैयार। धन्यवाद।